नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज जो है मैं एलईडी के दो कंट्रोलर लेकर आया हूं आपको दिखाने के लिए कि ये कंट्रोलर जो है कैसे काम करते हैं और इनका कैसे आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पहले जो कंट्रोलर मिल जाता है वो मिलता है चार वायर का। यहाँ पर क्या होता है, एक साइड में आप एलईडी लगा सकते हैं और एक साइड में आप वोल्टेज दे सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि बारह वोल्ट से लेकर चौबीस वोल्ट तक आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन ये बारह लिखा होता है, लेकिन आप यहाँ पर चार वोल्ट का एलईडी भी चला सकते हैं। दूसरे वाले पे लिखा होता है यहाँ पर रेड ग्रीन ब्लू एलईडी, यानी कि यहाँ पर आप तीन एलईडी लगा के जला सकते हो। और यहाँ पर जो इनपुट सप्लाई है वो है पाँच वोल्ट से चौबीस वोल्ट, यानी कि आप इसके अंदर चार वोल्ट की भी एलईडी लगा सकते हो, पाँच की भी, बारह की भी, यानी कि पाँच वोल्ट से चौबीस वोल्ट तक जितनी भी वोल्ट की आपके पास एलईडी है वो लगा सकते हो। लेकिन एक चीज़ का याद रखें कि जितने वोल्ट की आप एलईडी लगाएंगे उतने ही वोल्ट की आपको इसको सप्लाई देना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले यूज करते हैं जो नॉर्मल वाला हमारा एलईडी एलईडी चेंजर आता है। तो इसको बहुत से भाई एलईडी ड्रीमर भी बोलते हैं और एलईडी कंट्रोलर भी बोलते हैं। तो इसके मतलब बहुत अलग अलग तरीके के अलग अलग वेबसाइट पे अलग अलग इसके नाम है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको जो है इसके अंदर एक बारह वोल्ट की एलईडी, ये देखिए एक बारह वोल्ट की एलईडी, एक चार वोल्ट की एलईडी है। तो चार वोल्ट की एलईडी मैं देखिए आपको जला के दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर सिंपल कनेक्शन है। देखिए जहाँ एलईडी लिखा हुआ है, ये देखिए यहाँ एलईडी लिखा हुआ है और माइनस प्लस लिखा हुआ है। तो एलईडी को हम जो है उसी तरीके से जोड़ देंगे, माइनस पे माइनस और प्लस पे प्लस। ये देखिए ये मैंने माइनस और ये प्लस यहाँ पर लगा दिया। ये देखिए जहाँ एलईडी लिखा हुआ था वहाँ हमने एलईडी को लगा दिया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक चार वोल्ट का ही एलईडी लगा देंगे। एलईडी हमारा तीन से चार वोल्ट का है, तो चार वोल्ट का मैं एलईडी लगा ये बैटरी लगा दूंगा। तो ये देखिए चार वोल्ट का ही मैं यहाँ पर बैटरी को कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए कनेक्ट हो गया और हमारा एलईडी जो है वो चालू हो गया। ये देखिए अब इस कंट्रोलर से जो है मैं चेंज भी कर सकता हूँ। ये देखिए ये देखिए इस कंट्रोलर से देखिए चेंज भी हो रहा है। ये स्पीड का है इसके अंदर कि स्पीड हमें एलईडी का कितना रखना है। ये हमारा नॉर्मल में आ जाएगा जैसे नॉर्मल एलईडी होता है। तो ये देखिए ये तो हो गया हमारा चार वोल्ट का एलईडी। अब इसी के अंदर हमें लगाना है बारह वोल्ट का एलईडी, तो हम कैसे लगाएंगे? तो यहाँ पर हम सिंपल वही कनेक्शन करेंगे, जहाँ पर एलईडी लिखा हुआ है वहाँ पर हम बारह वोल्ट की एलईडी को लगा देंगे। ये हमने लगा दिया बारह वोल्ट का एलईडी।
ये देखिए ये हमारा बारह वोल्ट का एलईडी हो गया। अब हमें इसे क्या करना होगा, बारह वोल्ट का ही सप्लाई देना है। तो बारह वोल्ट का सप्लाई देने के लिए मैंने यहाँ ले रखा है बारह वोल्ट वन एम्पेयर का अडेप्टर। आप चाहे तो इसके अंदर बारह वोल्ट की जो बाइक की या कार की बैटरी होती है उसको भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ज़रा इसको पावर दे देता हूँ। तो ये हमारा इसके अंदर पावर आ गया। और से सिंपली वैसे ही कनेक्शन करेंगे जहाँ पर हमारा पाँच वोल्ट से चौबीस वोल्ट लिखा हुआ है, उसी जगह पे मैंने इसके कनेक्शन कर दिए। तो ये देखिए ये हमारा एलईडी चालू हो गया। ये कैसे हुआ कि बारह वोल्ट का सप्लाई लगाया तो हमारा बारह वोल्ट का ही एलईडी यहाँ लगेगा। तो इसको भी देखिए मैं चेंज करके देखता हूँ। ये देखिए, तो आपने देखा कि चार वोल्ट का अगर एलईडी जला रहे हैं तो चार वोल्ट की सप्लाई देना है इस इस हमारे जो कंट्रोलर है, और अगर बारह वोल्ट का एलईडी चला रहे हैं तो बारह वोल्ट का कंट्रोलर हमारा है। तो इस तरीके से ये कंट्रोलर जो है एलईडी के अनुसार काम करता है कि एलईडी जितने वोल्ट का है उतने ही वोल्ट की हमें सप्लाई देना होगा। तो यहाँ पर ये चौबीस वोल्ट की एलईडी तक को जला सकता है। और बहुत से भाई मेरे पास कमेंट करते हैं कि सर इसके अंदर हम कितना एलईडी जला सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास बारह वोल्ट का एलईडी है तो आप कम से कम दस एलईडी ये जला सकते हैं एक कंट्रोलर से। और अगर आपके पास चार वोल्ट का एलईडी है तो यहाँ पर कम से कम पचास एलईडी आप इस कंट्रोलर से जला सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको रख देता हूँ साइड, ये हमने कर दिया इसे साइड। और अब आ जाते हैं हमारा जो रेड ग्रीन ब्लू, यानी कि जो ये सिक्स वायर का है, एक साइड में चार वायर होती है और एक साइड में दो। तो यहाँ पर ही सिंपली लिखा हुआ है रेड ग्रीन ब्लू एलईडी और यहाँ पर लिखा हुआ है पाँच वोल्ट से चौबीस वोल्ट तक की इसे हम सप्लाई दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो टेस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पर ये तीन एलईडी ले ली है। अगर आप चाहे तो इसके अंदर एक एलईडी भी लगा सकते हैं, वो भी वर्क करती है। तो यहाँ पर इसके कनेक्शन कैसे होंगे, देखिए जो एलईडी का पॉजिटिव वाला पॉइंट है, ये देखिए पॉजिटिव मैंने सारे एक साइड में जोड़ रखे हैं। तो पॉजिटिव वाला जो है देखिए मैंने निशान बना रखा है यहाँ पर, इसमें लिखा हुआ नहीं होता। तो देखिए पॉजिटिव तो मैंने एक साइड में लगा दिए सारे, और जो एलईडी के नेगेटिव हैं, ये देखिए नेगेटिव जो है एक एक पिन मैं सबकी लगा दूंगा। तो ये देखिए नेगेटिव की मैंने सारी एक एक पिन लगा दी। यहाँ पर आप चाहे तो वायर भी सोल्डिंग कर सकते हैं। ये देखिए नेगेटिव का एक एक पॉइंट लगा दिया, पॉजिटिव सारे एक साइड में लगा दिए। अब इस एलईडी को मैं यहाँ पर कर देता हूँ इस तरीके से सीधा, जिससे कि आपको कैमरे में एकदम बढ़िया दिखाई दे। अब देखिए मैंने यहाँ पर बारह वोल्ट की एलईडी लगाया है तो मुझे सप्लाई भी बारह वोल्ट का ही देना होगा। अब ये देखिए मैं सप्लाई लगा देता हूँ बारह वोल्ट की। और देखिए दोस्तों इसके अंदर जो आपको चेंजर है वो बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे। ये देखिए, देखिए अभी किस तरीके से एलईडी जल रही है हमारी, ये देखिए।
तो यहाँ पर देखिए अब मैं इसको चेंज करता हूँ, देखिए अब रेड वाली आ गई, फिर ये अब ग्रीन आ गई, फिर हमारी वाइट आ गई, और ये देखिए तो इस तरीके से ये चेंजर काम करता है। और देखिए सारा ऑटोमेटिक अगर करना है तो देखिए एक ही फिर एक एलईडी हमारी देखिए काम करेगी। ये देखिए तो आपने देखा रेड ग्रीन ब्लू का जो सर्किट है वो इस तरीके से काम करता है और सिंगल वाला इस तरीके से काम करता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर एक एलईडी भी लगाएंगे तो वो भी काम करेगी। ये देखिए मैं एक एलईडी का कनेक्शन निकाल देता हूँ, ये निकाल दिया, फिर ये दूसरी का भी निकाल दिया। देखिए अगर आप एक एलईडी भी जलाना चाहेंगे तो वो भी जलेगी, और अगर आप तीन एलईडी को जलाना चाहेंगे तो वो भी जलेगी। तो यहाँ पर देखा आपने कि ये मल्टी कलर हमारा जो है कंट्रोलर है और ये हमारा नॉर्मल कंट्रोलर है। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों अगर मेरे को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिलता है कहीं भी वेबसाइट पे तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं।